नमस्कार, इलक्षन खतम हो गए, 542 सेट्स पर मोधी जी भी लड़ गए, लेकिन वो Member of Parliament यानि की MP बना रहा से बने और वो देश के प्रधान मंद्री बन गए, ऐसे में आपकी constituency यानि की आपके चुनावी छेत्र में कई सारे मोधी जीतो नहीं जीते, लेकिन ऐसे ही आपकी constituency यानि की आपके चुनावी छेत्र में आपने कई सारे मोधी तो लड़ा दिये, लेकिन अंजाने में आपने अपनी constituency यानि की चुनावी छेत्र में अपना एक representative भी elect कर लिया है, जिसको Member of Parliament कहते हैं, जो आपके बात को पहां तक पहुँचाता है और कि उनका criminal record क्या है, उनका financial status क्या है, education क्या है, वगरा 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 सब कुछ, चलिए शुरुवात करते हैं ADR यानि की Association of Democratic Reform ने एक ताजा report को publish किया है, उसका link में description में दे दूँगा, खुद से भी चेक कीजेगा ADR की report बताती है कि 539 सांसदो यानि की Member of Parliament के bio data को चेक किया गया, जिसमें से 233 जो winning candidate पर कई सारे criminal cases चल रहे हैं, criminal charges है और अब इन 233 winning candidates का breakdown करते हैं, एक एक करके party wise कि किस party में कितने कितने Member of Parliament ऐसे हैं, जिसमें criminal cases चलते हैं भारतिये जनता party BJP से, BJP के 116 MPs हैं और winning percentage की बात की जाये, तो 39% होस्त चाता है, जिनके उपर criminal cases चल रहे हैं, criminal charges हैं अगर बात मैं Congress की करूं, तो 39 MPs जो जीत चुके हैं, वो Parliament में बैठे हैं, बैठेंगे, उनका winning percentage हो जाता है 57% अगर मैं बात करूं, regional parties की तो JDU, जिसके 30 MPs हैं, यानि की 43% लोग हैं, और DMK के 10 MPs, यानि की 41% लोग, और TMC के 9 MPs हैं, यानि की 9 Member of Parliament हैं, सांसद हैं, जो चुन करके सांसद में गए हैं, यानि की 41% हैं ऐसे लोग हैं, जिन पर criminal cases या serious charges लगे हुए हैं, अब इस data को हम compare करते हैं, 2014 की data से, अच्छा जो ADR है, यह अपने reports देती रहती हैं, आप जाकर खुद भी check out कर सकते हैं 2014 में 185 लोग सभा members ऐसे थे, जिस पर criminal charges थे, अगर मैं पूरा percentage निकालू तो कुछ 34% होता है, और 112 MPs ऐसे थे, जिस पर serious criminal cases चल रहे थे, और वो संसद में बैठे हुए थे, और आप लोगों के लिए काम कर रहे थे, पता नहीं कैसा काम अगर 2009 में एक step पीछे जाता हूँ, तो 162 MP ऐसे हैं, जिन पर criminal charges थे, और 14 फिसदी ऐसे भी थे, जिन पर serious criminal charges थे, तो आपने देखा कि 2009, 2014, 2019 में एक hike है, एक बरते चले गए हैं और 17 लोग सभा election 2019 में 29% cases ऐसे हैं, जिन पर rape, murder, attempt to murder, crime against women हैं, जैसे कई सारे serious criminal charges हैं अगर मैं इनको भी breakdown करूँ जिस पर criminal charges इतने serious वाले हैं, तो ऐसे total MP बैठते हैं 11 अभी 11 MP अलग अलग parties के हैं, शुरुवात करता हूँ BJP से, जिसमें BJP में 5, BSP में 2, और एक Congress में, एक NCP में, और एक YSR में ये भी ADR की report बताती है, साफ साफ, link description में है, आप सबूत वहाँ देख सकते हैं और बाकी एक नाम की बहुत चर्चा हुई थी, वो थी प्रग्या सिंग ठाकुर, जो की आज Member of Parliament बन चुकी है, BJP की टिकेट पर भोपाल से उन पर खुद एक Terror Charges लगे हुए हैं, जैसे कि 2008 में माले गाउं में ब्लास्ट हुआ था, उस connection में उसका नाम जोड़ा गया था Congress के candidate हैं, जो केरला से जीतते हैं, उन पर एक नहीं, दो नहीं, सो नहीं, पूरे 204 cases हैं, criminal cases हैं अब बात करते हैं कि elected candidate की financial condition कैसी हैं, जो चुनाव लड़े और जीत करके पहुँचे, अब बात करेंगे उनकी जीत करके पहुँचे, 539 elected MPs में से 475, यानि कि कुल 88% करोड़ पती हैं, और 2014 में ये संख्या 542 में से 443 थी, यानि कि 82% थी, यानि कि अब भी हाइक है, वो ल 315 लोग थे, जो करोड़ पती थे, अब अगर मैं इन सभी की average asset की बात करें, तो winning candidate की 2019 में कितने कितनी averages हैं, अलग-अलग party में, तो बहुत बड़ी जो party है, बीजेपी अपने दम पे 300 प्लस जिसने बनाए हैं, एक बहुत ही magical number है, तो बीजेपी के 301 MP, Member of Parliament पर 14.52 करोड़ के asset है, average Congress के 51,51 MPs पर 38.71 करोड़ के asset है, वहीं DMK के 23,23 MPs पर 24.51 करोड़ के asset है, बताइए, अब वहीं तीन candidate ऐसे भी हैं, ऐसी Member of Parliament बने हैं, MPs बने हैं, कि जिनके पास 3,00,000 से कम के asset हैं, जिसमें बीजेपी के 2 MP और YSRCP क्या एक candidate है, अब बात कर लेते हैं, कि उनकी elected candidate है, उनकी qualification क्या है, जीत हुए MPs में 128 candidate यानि कि 24 फीसदी ने class 5 से लेकर के class 12 के बीच में या उसको pass किया हुआ है, 392 candidates यानि कि 73 फीसदी ऐसे हैं, जिन्होंने या तो graduation complete कर लिया है, या तो post graduation को complete की हुई है, वो ये आखडाग बताता है, और वहीं एक MP ने खुद को literate यानि कि वो लिख सकता, पढ़ सकता, sign कर सकता है, वो declare किया है, और एक candidate ने अपने आपको illiterate declare किया है, जो कि अब लोगसभा चुनाव में जीते थे, अब बात करते हैं, elected 572 लोगसभा member की, कि उसमें कितने age group के लोग हैं अलग-अलग, 194 या 50 के बीच में हैं और दो MP ऐसे हैं, जिनकी उमर 80 साल से उपर है, अगर लोगसभा चुनाव में women candidate कितनी जीत करके आई हैं, सिर्फ उसी पर बात करूं, तो संख्या पहुंचती है, महज 77, 87, यानि कि 14 फीसदी, 2014 में देखें तो 62, और 2009 में 59 member of parliament थी, अब इन सब की बात हो गई है, तो अब बात कर लेते हैं, नोटा जो किसी का नहीं होता पकड़ा देता है, लोटा, इस बार लोगसभा चुनाव में देश में सबसे ज्यादा बिहार की जनता ने नोटा का बटन दबाया, यानि कि none of the above, मुझे कोई सा भी उमीदवार पसंद नहीं आना, यानि कि सिरे से खारिस कर दिया, अब बिहार के 8.17 लाक मत दाताओं ने नोटा का अस्तमाल किया, इसी तरह राजिस्थान में 3.27 लाक मत दाताओं ने नोटा का अस्तमाल किया, यानि कि इन में से कोई नहीं का विकल्प चुना, अब दिल्ली में आम चुनाव में 45,000 से अधिक मत द उमीदवारों की यानि की कैंडिडेट की सूची में से नोटा को 2013 में सुप्रीम कोट की आदेश के बाद शामिल किया गया था इससे मतदाताओं को एक ऐसा विकल पर मिल जाता है कि अगर वो अपने छेत्र के उतारे गए या फिर कैंडिडेट को जो टिकिट दिया गया है उम लगाने ही आपने किसको इलेक्ट किया हुआ है इसी लिए मुझे पताना जरूरी था हर consistency का मैं नहीं बता सकता कि इस constituency में यह व्यक्ति हैं तो इन पर ये criminal cases चल रहे हैं यह आपकी duty है आपको पता लगाने कि अगर आपको नहीं पता कि कैसे चेक करते तो description में मैं लिंक दूंगा तभी जब आप मेरे से कमेंट में सवाल पूछेंगे सवाल पूछेंगे अपने कॉंस्टिट्वेंसी का नाम बताईए हो सकेगा तो मैं एक एक करके मैं आपको बताऊंगा वैसे हर सीट पे मोदीजी लड़े दोस्तों इस वीडियो को शेयर कीजेगा जा क्या में जाया ते आमाश करा